Good morning students, in today's science class, we are going to study chapter 7, Parts of a Plant. आज का जो हमारा टोपिक है, वो है the leaves, यानि जो पत्ते होते हैं, उनके बारे में हम जानेंगे. Leaves have two important jobs, leaves, यानि जो पत्ते होते हैं, उनके two important jobs, यानि दो महत्वा पूर्ण कारे होते हैं. First, they make food for the plant. Leaves, यानि जो पत्ते होते हैं, वो plant, यानि जो पोदा होता है, उनके लिए वो food, यानि खाना बनाते हैं. They use water from the soil and carbon dioxide from the air to make food. Leaves, यानि जो पत्ते होते हैं, वो plant, यानि जो पोदा होता है, उनके लिए वो खाना कैसे बनाते हैं? तो वो किस-किस का यूज करते हैं खाना बनाने के लिए? Water from the soil, soil यानि जो मिटी होती है, उसमें से वो water का यूज करते हैं. And air, यानि जो हवा होती है, उसमें से वो carbon dioxide को लेते हैं. जिससे वो क्या बनाते हैं? Food, यानि वो खाना बनाते हैं. We use gas, kerosene, wood or coal to make food. जैसे कि हम खाना बनाने के लिए किस-किस का यूज करते हैं? Gas, kerosene, wood, यानि जो लकडिया जो होती है, उनका, coal, यानि जो कोईला होता है, उनका, use करते हैं. Food, यानि खाना बनाने के लिए. तो इसी तरह, leaves, यानि जो पते होते हैं, वो प्लांट के लिए, खाना बनाने के लिए किस-किस का यूज करते हैं? Water का, and air, यानि हवा में जो carbon dioxide होता है, उनको वो लेते हैं. How do plants make food? Plants, यानि जो पोदे होते हैं, वो कैसे खाना बनाते हैं? They use sunlight, sunlight यानि जो सूरिया का प्रकाश होता है, उनका भी वो यूज करते हैं. Here is simple way to write how plants make food. नीचे एक simple तरीका दिया गया है, कि plants यानि जो पोदे होते हैं, वो खाना केसे बनाते हैं? यानि किस-किस का यूज करते हैं? Carbon dioxide, जैसे कि air यानि हवा में जो carbon dioxide होता है, उनका वो यूज करते हैं? Water, soil यानि जो मिटी में water होता है, उनका वो यूज करते हैं? Using sunlight, sunlight यानि सूर्य का जो प्रकास होता है, उनका वो यूज करते हैं. जिससे क्या बनता है? Food यानि खाना. Plants जो होते हैं, वो food यानि खाना बनाने के लिए carbon dioxide, water and sunlight का क्या करते हैं? Use करते हैं. Second, leaves also help a plant take in air. Leaves यानि जो पते होते हैं, वो plant को air यानि हवा लेने में भी मदद करते हैं. जिससे कि हम जीने के लिए हवा में जो मोजूद oxygen होता है, वो लेते हैं and carbon dioxide को क्या करते हैं? बाहर निकालते हैं. And plant क्या करते हैं? हवा में मोजूद जो carbon dioxide होता है, वो लेते हैं अंदर and oxygen को वो बाहर निकालते हैं. तो leaves यानि जो पते होते हैं, वो plant को air यानि हवा लेने में भी क्या करते हैं? मदद करते हैं. They have pores, pores यानि tiny holes through which air enters. हम air यानि हवा को किसके थू लेते हैं? हमारा जो nose होता है, उसके थू हमारे सरीर में air यानि हवा जाती हैं. तो इसी तरह leaves यानि जो पते होते हैं, उसमें क्या होते हैं? tiny holes यानि छोटे छोटे क्या होते हैं? holes होते हैं. जिसके थू एर यानि हवा जो है, वो अंदर enter होती है. you cannot see these spots, यानि tiny holes, but you can block them and see what happens. leaves यानि जो पते होते हैं, उसमें क्या होते हैं? tiny holes यानि छोटे छोटे holes होते हैं, जिसके थू एर यानि हवा जो है, वो अंदर enter होती है. लेकिन हम वो tiny holes को देख नहीं पाते हैं, वो इतने छोटे छोटे होते हैं, जिसको हम देख नहीं सकते हैं. लेकिन leaves यानि जो पते होते हैं, उसमें जो tiny holes होते हैं, उनको block करके देखिए, क्या होता है? एक activity through हम समझते हैं कि जो leaves यानि जो पते होते हैं उनमें जो tiny holes यानि जो छोटे-छोटे holes होते हैं अगर उनको हम बंद कर देंगे यानि उनको हम block कर देंगे तो क्या होता है Place a potted plant in the sun यानि गमले में लगे पोधे को दूप में रखिए Cover both sides of the leaves with vaseline Leaves यानि जो पते होते हैं उनकी both sides यानि डोनों sides आप लोगों को क्या लगाना है Vaseline लगाना है Leaves यानि जो पते होते हैं उनकी both sides यानि दोनों sides आप लोगों को Vaseline से cover करना है The Vaseline will block the pores on the leaves Leaves यानि जो पते होते हैं उनकी both sides यानि दोनों sides को हम Vaseline से cover कर देंगे तो क्या होगा? Leaves यानि जो पते होते हैं उनमें जो tiny holes यानि जो छोटे छोटे जो holes होते हैं वो ब्लोक हो जाएंगे यानि Vaseline पे वो बंद हो जाएंगे Water the plant every day Every day यानि हर दिन Plant को क्या दे? Water यानि पानी दे After two or three days the plant will die Because it will not get any air आप लोग everyday यानि हर दिन Plant को water यानि पानी दोंगे तो भी क्या होगा? Two या थ्री डेज के बाब वो plant मर जाएगा Because it will not get any air क्योंकि उसको तो कोई हवा ही नहीं मिलेगी क्योंकि आप लोगों ने Plant यानि जो पोदा होता है उनके जो leaves यानि जो पते होते है उनको तो Vaseline से क्या कर दिया है? उनकी बहुत sides को कवर कर दी है जिससे क्या होगा? leaves यानि जो पते होते है उसमें जो tiny holes यानि जो छोटे-छोटे जो holes होते है वो तो Vaseline से कवर हो गए रोक हो गए, बंद हो गए है जिससे air यानि हवा जो है वो enter नहीं हो पाती है यानि प्लांट को कोई air यानि हवा नहीं मिल पाती है जैसे ही प्लांट को हवा नहीं मिलेगी तो प्लांट तो मर ही जाने वाला है ज़रा आप लोग सोचिए अगर हम हमारा जो nose होता है, जो नाक होता है उन्हें थोड़ी देर के लिए भी हम बंद कर देते है तो क्या होता है? हम ज्यादा दे तक हमारे nose को बंद नहीं कर पाते है जैसे की हम air यानि हवा के बीना नहीं जी पाते है तो इसी तरह plants यानि जो पोदे होते है वो भी air यानि हवा के बीना वो भी जी नहीं पाते है जैसे की plants यानि जो पोदे होते है वो air यानि हवा के बीना नहीं जी पाते हैं तो इसी तरह sunlight यानि सूर्य का जो प्रकाश होता है उनके बीना भी वो नहीं जी पाते हैं To see whether a plant needs sunlight, put a potted plant in a dark place indoors अगर आप लोग यह जानना चाते हो कि plants यानि जो पोदे होते हैं उनको sunlight की जरूरत होती है या नहीं होती है यह जानना चाते हो अगर आप लोग तो आप लोग एक एक्टिविटी कर सकते हो Potted plant यानि गमले में लगे हुए plant को आप लोग घर के अंदर किसी अंदेरी जगह पर रख दे जहांपे sunlight यानि सूर्य का प्रकास ना पहुँच पाए एसी कोई जगह पर घर के अंदर रख दे The plant will die after a few days because plants cannot make food without sunlight After a few days यानि थोड़े दिनों के बाद आप लोग देखोगे तो क्या होगा Plant will die, पोदा मर जाएगा क्योंकि plants यानि जो पोदे होते हैं वो without sunlight यानि सूर्य के प्रकास के बिना वो food यानि खाना नहीं बना सकते हैं जैसे कि हमें जीने के लिए air यानि हवा and food यानि जो खाना होता है उनकी जरुरत होती है तो इसी तरह plants यानि जो पोदे होते हैं उनको भी जीने के लिए air यानि हवा and food यानि जो खाना होता है उनकी जरुरत होती है leaves are of many kinds some are sown below plants यानि जो पोदे होते हैं उनके जो leaves होते हैं उनके जो पत्ते होते हैं वो कई प्रकार के होते हैं आप लोग कुछ leaves यानि जो पत्ते होते हैं plants के उनको नीचे देख सकते हो यानि जितने भी plants होते हैं जितने भी पोदे होते हैं उनके जो leaves होते हैं उनके जो पत्ते होते हैं सबके क्या होते हैं different अलग अलग प्रकार के होते हैं उनकी size अलग होती हैं उनका shape अलग होता है यानि जितने भी plants यानि जो पोदे होते हैं उनके जो leaves यानि जो पत्ते होते हैं वो सब के क्या होते हैं different यानि अलग-अलग होते हैं ठीके तो आज का हम यहां तक रखते हैं next part में हम the flowers के बारे में जानेंगे thank you